जय हिंद साथियों, मैं आप सभी हिंदी भाषियों के लिए हिंदी में भी कोर्स अपलोड करने का प्रयास कर रहा हूं। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो मेरा परिचय आपकी स्क्रीन पर है। मैं आप सभी का आभारी हूं क्योंकि आपके सहयोग और साथ से मैं और मेरा चैनल प्रतिदिन नई ऊंचाई छूने के लिए अग्रसर है और मेरा मनोबल भी बढ़ता जा रहा है। मुझे बहुत आत्मसंतुष्टि मिलती है जब मैं सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी सीखता हूं और आपके साथ साझा करता हूं। ये मेरा मकसद है कि उन सब तक अपनी सिखलाई आप सबके सहयोग से मैं साझा करूं जिन्हें सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में करियर बनाना है, ताकि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में आसानी से हर एक साथी को सफलता प्राप्त हो। साथियों, इसमें आपका सहयोग सब्सक्राइब, लाइक और शेयर के रूप में जरूर चाहिए होगा। साथ ही बेल को प्रेस करना ना भूलें क्योंकि हर एक अपडेट की जानकारी आपको निरंतर मिलती रहे। एक बार फिर से मैं आप सबका तहे दिल से स्वागत और धन्यवाद करता हूं। आइए सीखें कुछ नया। तो डे वन पार्ट फाइव, आज जिसकी जिस टॉपिक की हम बात करने जा रहे हैं वो अपने आप में एक नया टॉपिक है और इसका आई I mean mean, जब भी आप कभी कोड लिखते हो आप हमेशा से एक अच्छे developer की पहचान के रूप में पाएंगे कि वो हमेशा से इसका यूज कर रहा होगा, इसका प्रयोग कर रहा होगा। टेक्निकली जाने से पहले मैं समझाता हूं आपको कि वो है क्या, और इसके लिए कुछ मैंने चित्रों का सहारा लिया ताकि आपको समझ में आ सके। आपने देखा है कि जो अभी स्क्रीन पे जो चित्र है जिसमें लिखा है स्पीड LIMIT 80, ट्रक्स 70, मतलब जो आपके वाहन हैं, जो आपके व्हीकल हैं, वो 80 की रफ्तार से ही चल सकते हैं, इससे ऊपर नहीं। ये उनकी LIMIT है, ठीक है। LIMIT उनकी बांधी गई है, LIMIT उनकी डिसाइड की है ट्रैफिक के ट्रैफिक अथॉरिटीज के द्वारा। वहीं पे ट्रक के लिए 70, इससे ऊपर जाएँगे तो चालान कटेगा, कार्रवाई होगी। हमारे सिस्टम जो Salesforce सिस्टम है इसमें भी इसी वर्ड का यूज होता है और वो है LIMIT. वहाँ पे भी Salesforce भी यही कहता है आपसे कि इससे ऊपर गए तो आपका, आप पे कार्रवाई होगी। <laughs> कार्रवाई मतलब ऐसा कोई Salesforce का बंदा नहीं आएगा या Salesforce, Salesforce से कोई निकल के नहीं आएगा कि आपने इसका यूज नहीं किया, आप, आप इससे ऊपर चले गए तो कार्रवाई। इसका मतलब है कि कोई एरर आएगी। <clears throat> समझे, कोई ना कोई दिक्कत आएगी। ठीक है, जैसे आप अगर 80 की स्पीड से ऊपर चले गए तो कोई ना कोई दिक्कत आएगी। क्या दिक्कत आएगी कि आपको ट्रैफिक पुलिस वाला आपका चालान काट देगा, क्योंकि वहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है। ठीक है, आपने कई बार यह भी सुना होगा कि कट ऑफ इतना गया। आप किसी भी परीक्षा में बैठते तो पाँच हजार, छह हजार, यू नो, बहुत सारे बच्चे बैठते हैं, लाखों में बैठते हैं। लेकिन अगर आप देखो खास तौर से किसी भी गवर्नमेंट जॉब के प्रिपरेशन के लिए या कंपनीज में भी इंटरव्यू के इंटरव्यू देने जब जाते हैं आप, हालाँकि इन कंपनीज में कट ऑफ वर्ड का यूज नहीं होता है, लेकिन आपने देखा तो होगा कि वैकेंसी होती है अगर दस तो अप्लाई करने वाले होते हैं हजारों में। वहाँ पे जब भी रिजल्ट आउट होता है तो एक कट ऑफ की बहुत डिस्क्रिप्शन चलता है कि कट ऑफ इतना गया, कट ऑफ इतना गया। अब जब कट ऑफ का इतना जो हमने बात किया कि कट ऑफ इतना गया, मतलब इससे इतने नंबर तक के बच्चे को हमने कॉल कर लिया, इतने नंबर तक के जो लोग हैं जिन्होंने परीक्षा दी है उन्हें कॉल कर लिया, बाकी सब फेल ही डिक्लेयर हो गए। मतलब कितने भी आपके अप्लाई किए हों, लाखों में किए हों, आपने एक कट ऑफ डिसाइड किया, उसमें जो जो उस LIMIT में आ गए वो आपके वो आपके क्राइटेरिया मैच हो गए, वो आपके आपके सर्च में आ गए, है ना। तो ठीक है, आइए देखते हैं कि कट ऑफ कैसे हमारा यहाँ पे, जिसको हम बोलते हैं LIMIT, कैसे काम करता है Salesforce में। <clears throat> तो मैंने जैसे यहाँ पे एक साधारण सी मैंने क्वेरी चलाई और मैंने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया।
121 रिकॉर्ड हैं आपके पास, 121 रो, मतलब अगर आप ऐसे काउंट करोगे तो 1 2 3 4 5 6 इस तरह से आते हैं ना, 121 है। <clears throat> समझने वाली बात यह है कि ये तो आपका developer एडिशन ऑर्ग है। यहाँ पे अगर आप LIMIT लगाओ, ठीक है, LIMIT यहाँ पे लगाओ या ना लगाओ, वो तब तक फर्क नहीं पड़ता जब तक कि आपको एक, एक, एक सुझाव के तौर पे एक आपको, या ये कह सकते हैं कि एक आपको सर्टेन नंबर तक के रिकॉर्ड चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपको बोलूं कि मुझे सिर्फ दो ही रिकॉर्ड चाहिए, तो मैंने LIMIT लगा दी टू। क्या हुआ, 121 में से सिर्फ दो ही रिकॉर्ड मेरे को मिले, है ना, ठीक है। एक तो ये इसका प्रयास है कि आपने, कि एक तो आपने जो बहुत सारे रिकॉर्ड आ रहे थे आपने उनकी LIMIT लगा दी, और LIMIT लगाने के बाद आपने कुछ रिकॉर्ड निकाल लिए, ठीक है, ये बात सही है। लेकिन एक, एक, एक बात है जिसको मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि क्या ये आपको उचित लगता है कि कोई भी आपने LIMIT लगाया और आपने LIMIT टू लगाया और आपका काम बन गया और आपने को, कोई भी दो रिकॉर्ड आपने निकाल लिए, है ना? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। बिजनेस क्राइटेरिया नहीं है ना ये, समझे आप? बिजनेस क्राइटेरिया नहीं है ना। आपने ठीक है, आपने सीखने के लिए यहाँ पे LIMIT टू लगाया, आपने देखा कि चलो भाई मेरा LIMIT, मेरे को LIMIT लगाना मेरे को आ गया कि LIMIT का यूज कैसे करते हैं, ये मेरे को यहाँ पे आ गया, इसमें कोई डाउट नहीं है। मैं यहाँ पे अगर पाँच लगाऊँगा तो मेरे पाँच रिकॉर्ड आ गए, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये मैं सीख तो गया कि LIMIT लगाते कैसे हैं। अब बात करते हैं LIMIT का एक्चुअल में प्रयोग क्या है, कहाँ कहाँ हम यूज करते हैं और क्यों करते हैं। याद रखिएगा, जो मैं आपको इसमें समझाने जा रहा हूँ, जो आप बारह बार बार आप कहते हो ना Interview question, Interview question, और मैं आपसे हमेशा ये कहता हूँ कि हर एक लेक्चर में मैं इन डेप्थ कवर कर रहा हूँ। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए तो यकीन मानिए आपको Interview Questions कुछ और नहीं होते हैं, आपको Interview Questions की जरूरत नहीं है। लेकिन एक फोबिया होता है, एक, एक माइंड में ना एक फोबिया है कि हमारी अरे Interview Questions नहीं हमने देखे, क्योंकि हमारी आदत होती है ना कि हमने किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करी, अब जब तक हमें वो एक सैंपल पेपर हमने सॉल्व नहीं कर लेंगे तब तक हमें वो कॉन्फिडेंस नहीं आता।
कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। कंपटीशन एग्जाम के फॉर्म में कंपटीशन जैसा तो है ये आपका इंटरव्यू प्रोसेस, पर यहाँ पे वो कंपटीशन नहीं है कि जहाँ पे एक आपको सर्टेन मिनट के अंदर आपको सॉल्व करना है या क्या। ठीक है, आपकी नॉलेज चेक की जाती है इंटरव्यू प्रोसेस में। आपने अगर इंटरव्यू में इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्म कर भी दिया, Interview Question रट के, और आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं हुए, तो आप कंपनी में जब काम करोगे तो कोई भी व्यक्ति आपको पकड़ लेगा कि भाई इसको नॉलेज नहीं है। तो नॉलेज पे काम करिए, Interview Questions अपने आप आपको समझ में आएँगे। आप समझते हैं आगे की, देखिए ये हमने LIMIT लगाना सीख लिया। अब जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि सिलेक्ट आईडी और लास्ट नेम, लास्ट नेम होता है, ये आ गया, ठीक है। कितने आए हैं इसमें? 1586। अब आपने LIMIT लगाया 3, तो 3 आपको आ गए। LIMIT लगाना सीख लिया आपने। अब थोड़ा सा बात करते हैं कि एक्चुअल में रिक्वायरमेंट क्या होती है, क्या हम ऐसे ही LIMIT लगा देते हैं? ठीक है, आइए सीखते हैं इस चीज को। तो समझाने के तौर पे मैं ले रहा हूं एक एग्जाम्पल, और वो एग्जाम्पल ले रहा हूं, आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा था ऑर्डर बाय, उसका यूज कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो जैसे मैंने क्या किया, अब जैसे पहले मैं कोई एक फील्ड ले लेता हूं, ऑब्जेक्ट मैनेजर में गया, यहाँ पे मैंने लीड गया, फील्ड में गया, एनुअल रेवेन्यू। अब जैसे मैं यहाँ से पहले ये LIMIT 3 हटा रहा हूँ, ठीक है, आपको दिखाने के लिए। तो देखो एनुअल रेवेन्यू आ रहे हैं यहाँ पे, है ना, किसी में ब्लैंक है, किसी में, किसी में है। चलिए किसी में ना थोड़ा सा बढ़ा देते हैं हम। अब आपने क्या किया, आपने ये जो क्वेरी है, मान के चलिए कि आपको वो रिकॉर्ड चाहिए सारे के सारे जिसमें एनुअल रेवेन्यू, ठीक है, प्रथम 3 चाहिए जिनमें एनुअल रेवेन्यू आपकी ज्यादा हो, ठीक है, बाकी से मतलब नहीं है आपको। आपने, आप एक, आपने क्या किया, आपके पास एक, आपके एक, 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 एक सॉफ्टवेयर बना रहे हो आप, एक, एक, एक एप्लीकेशन बना रहे हो जहां पे जो सेल्स के बंदे हैं, है ना, या मान के चलिए कि कंपनीज उनकी ज्यादा चिंता करती है ना, जिनका जो बड़े कस्टमर होते हैं, है ना। तो मान के चलिए कि आपने, आपको रिक्वायरमेंट है कि भाई प्रथम 3 जिनका एनुअल रेवेन्यू सबसे ज्यादा है, वो 3 एनुअल रेवेन्यू वाले आपके सामने हो, उनकी डिटेल सामने हो, ताकि आप उनसे आ, उन, उन, उनके उनके उनका काम प्रायोरिटी पे कर सकें, ठीक है। या जैसे ये मान के चलिए कि शेयर मार्केट है, तो पहले तीन जो शेयर मार्केट में आपके जिन मान के चलिए कि यहाँ पे जो फील्ड है इसका एनुअल रेवेन्यू ना होके यहाँ होता कि शेयर मार्केट या शेयर प्राइस, ठीक है। अब आपको, आप शेयर मार्केट में डील कर रहे हो, आप आपको बहुत जल्दी वहाँ पे, मैं तो डील नहीं करता हूँ तो मुझे पता नहीं, पर मतलब जैसे मैं देखता हूँ ना कि स्क्रीन चलती रहती है, up and down up and down चलती रहती है, वो लाल हरी करके कुछ भी है। तो उसमें मान के चलिए कि वो बहुत ज्यादा जो है वो up and down up and down चल रहा है, और आपको तो शेयर परचेज करना है वो वाला जिसका कि भैया अभी प्रॉफिट ज्यादा चल रहा हो, है ना। तो आप ऐसे अगर लगाओगे क्वेरी और उसमें सर्च करोगे यूँ करके, बोले भाई कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, मालूम पड़ा उसके शेयर बिक गए, है ना, मालूम पड़ा उसके शेयर बिक गए, ठीक है। ऐसे तो आप सर्च करते रहोगे यूँ स्क्रॉल कर करके। तो आपने कहा कि नहीं भाई मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे तो चाहिए ऐसा कि मैंने फटाक से बटन का क्लिक करूँ और मुझे वो तीन जो हैं वो जो जिनके शेयर प्राइस सबसे ज्यादा चल रहे हैं वो सबसे ऊपर दिखाई दे मुझे, है ना। तो हमने क्या किया, ऑर्डर बाय, ये ऑर्डर बाय पढ़ चुके हैं हम, ठीक है, उसी प्लेलिस्ट में हमने ये कवर किया हुआ है। अब मैंने ये क्वेरी जो है वो मेरे अनुसार रिजल्ट ले आनी चाहिए, एनुअल रेवेन्यू असेंडिंग फॉर्म में, ठीक है, मतलब बढ़ते हुए क्रम में। इसको डिसेंडिंग कर देते हैं तब ये आएगा। देखो आगे आपका, नहीं तो आप सर्च ही करते रहते, बोले पता नहीं यार वो रिकॉर्ड कहाँ पे है, लाओ सर्च करूँ, है ना, समझ रहे हैं आप। ये ये आपका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। या आप ऐसा मान के चलो कि आपको वेयर क्लॉज का यूज करना है, वेयर क्लॉज भी हम पिछले लेक्चर में कवर कर चुके हैं, ठीक है, उसका एग्जाम्पल करते हैं एक, चलिए। इसको करता हूँ क्लोज, अननोन भी पास आई है, where annual revenue greater than, क्या इसमें एरर है, अच्छा ये लास्ट आ रहा है ना, ये लास्ट लास्ट की जरूरत नहीं है, ये रखे।
देखो आ गया। तो LIMIT का आपको प्रयोग जो है वो आप इस प्रकार से कर सकते हैं। ये तो था आपकी एक की LIMIT का प्रयोग आप किस तरीके से कर सकते हैं, कैसे आप अपने रिकॉर्ड को और ज्यादा फिल्टर कर सकते हैं। लेकिन Salesforce एक ये भी कहता है कि एक जो टर्म होता है जो मैं आपको आगे मैं समझाऊँगा, ठीक है, वो है गवर्नर LIMIT. ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है आ, फिलहाल के डेट में, क्योंकि मैं आगे आपको बात करूँगा उसमें आपको समझाऊँगा। तो मैं बात कर रहा हूँ वो है गवर्नर LIMIT. अब गवर्नर LIMIT क्या है भाई? देखो जैसे मैंने आपको कहा ना, जैसे मैंने आपसे कहा ना, यहाँ पे इस रोड पे चलना है तो इतनी LIMIT है भाई। आपके आपके वाहन की जो गति सीमा है वो इतनी है। अगर आप ट्रक चला रहे हो सत्तर, सत्तर से सत्तर, सत्तर से नीचे रखोगे, और अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो अस्सी, अस्सी से नीचे रखोगे। इसी तरीके से Salesforce में गवर्नर LIMIT होती है। वो गवर्नर LIMIT क्यों होती है? क्योंकि Salesforce एक प्लेटफॉर्म है। और एक चीज और, ये गवर्नर LIMIT अगर आपने इनका ध्यान नहीं रखा तो ये बहुत खतरनाक चीजें हैं ये, ठीक है। क्योंकि अगर आपने गवर्नर LIMIT का ध्यान नहीं रखा तो जो भाई हमारे या जो हमारे मित्र हमारे आ, तो जिन्होंने थोड़ी सी कोडिंग कहीं कहीं पे पढ़ रखी है या कुछ अपने या या, या कभी कुछ मतलब कुछ सुन रखा है, एक होता है आपका एक्सेप्शन, ठीक है, एक्सेप्शन। तो उन लोगों को उन लोगों को पता है नहीं पता है फिर भी बता देता हूँ। यहाँ पे रन टाइम एक्सेप्शन पे थ्रो होती है और रन टाइम एक्सेप्शन कभी भी हैंडल नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो अगर कहीं भी कभी भी किसी भी कंपनी में आप काम कर रहे हो तो मेक श्योर करना कि LIMIT का यूज जरूर करना। और मैक्सिमम जो यहाँ पे LIMIT आती है वो आती है four nine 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 nine. इसका रीजन क्या है ये समझाता हूँ मैं आपको। देखो ये मतलब मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ क्योंकि LIMIT की हमने बात शुरू करी है, बात तो मैं आगे भी आपसे आगे भी इसकी करूँगा, ठीक है, लेकिन क्योंकि हमने बात शुरू कर दी है इसलिए बता दे रहा हूँ। तो समझ में आए अगर ये गवर्नर LIMIT और ये वाली बात तो अच्छी बात है, नहीं आए तो भी अच्छी बात है, क्योंकि इसकी बात मैं आपसे आगे फिर करूँगा। ऐसा होता है कि ये जो है ना इस प्रकार के आपके, इस प्रकार से आप मान के चलो, इस प्रकार से आपके रिकॉर्ड जो होते हैं ना, रिकॉर्ड, ठीक है, यहाँ पे आते हैं, एक यहाँ पे आया, जैसे यहाँ पे आया, तो ये जो है इसको हम इंडेक्स बोलते हैं। इंडेक्स जीरो है, ये ये वन है, ठीक है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये आपका फाइव है। तो अगर आप इसको काउंट करो, इन खांचों को आप काउंट करो, ये जो है ना, ये जो ये जो है ना, ये ये जो खांचे हैं आपके, इन्हें काउंट करो तो one two three four five six. लेकिन क्योंकि इंडेक्स स्टार्ट होता है जीरो से, ठीक है, तो अगर आपको ये वैसे तो कितने हैं सिक्स, पर इंडेक्स काउंट कितना हो रहा है जीरो से, मतलब जो आपका टोटल साइज है माइनस वन जा रहा है, है ना। टोटल कितना है one two three four five six, लेकिन इंड, ये इंडेक्स कितना है फाइव, क्योंकि जीरो से स्टार्ट हो रहा है। तो ऐसे ही जो आपके जो हैं मैक्सिमम जो आपके रिकॉर्ड्स, जो आपकी SOQL, ये SOQL ये सीख रहे हैं ना आप, वो फैच कर सकती है, वो है पचास हजार मैक्सिमम एक बार में। लेकिन क्योंकि इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट होता है जीरो से, इसलिए हम लगाते हैं यहाँ पे फोर नाइन ट्रिपल नाइन, ठीक है। अब आप लोग Interview question के पीछे बहुत पढ़ते हो, तो मैं आपको बता देता हूं आपको यहाँ पे ये सब चीजें ना, मैं फिर कह रहा हूं थ्योरी कंसेप्ट इनको समझो, इनको इंप्लीमेंट करो, अपने आप Interview question क्लियर होंगे। देखो ये देखो, too many too many query rows 5001, और इसका आप डिस्क्रिप्शन देखोगे कहीं पे भी, कहीं पे भी देखोगे, देखो ये देखो, ठीक है, the exception is being thrown because the maximum number of rows you can return in SOQL calls 50,000। तो अब आप लोगों को कहीं पे भी, कहीं पे भी कोई भी इस तरह का एरर मिले और आपसे पूछे कि भाई मेरे SOQL में एक एरर आ रही है, कौन सी, 50,001, ठीक है, टू मैनी रोज 50,001, तो आप सिंपल से अप्लाई करना कि उसमें LIMIT लगा दीजिए और मैक्सिमम जो आपकी LIMIT है वो 49999 है। क्यों है? क्योंकि इंडेक्स स्टार्ट होता है जीरो से, मैक्सिमम रिकॉर्ड जो है वो कितने फैच होते हैं 50,000, तो इसलिए आपकी जो ये जो LIMIT है वो हम इस ये लगाते हैं। अगर आप नहीं लगाओगे तो रन टाइम एक्सेप्शन आएगी और वो हैंडल नहीं हो पाती है। ठीक है, ये बात समझ में आई आपके? महत्वपूर्ण है। ठीक है, एक चीज और, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है आप लोग आप लोगों को आ, एक अच्छे से समझाने समझाने के लिए, कंटेंट बनाने के लिए, एक जिसमें मुझे खुद भी संतुष्टि मिलती है कि हाँ मैं समझा पा रहा हूँ। तो एक लाइक करने में आपका क्या जाता है, लाइक जरूर करना।
क्योंकि यूट्यूब की एल्गोरिथम ही ऐसी है, जितने ज़्यादा लाइक उतनी ही वीडियो वो अपने आप अपने आप सर्च में आती है, ठीक है। दूसरी चीज, मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल जो हैं वो ऐप चैनल के अबाउट सेक्शन में है, ठीक है। आप सब लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज में मैं आपसे कहूँगा कि क्वेरीज अगर हैं तो वो वहीं पे कमेंट सेक्शन में आप वहाँ पे जो लिखिए, क्योंकि उससे क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो डिस्कशन पहुँच पाता है। इसीलिए मैंने टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा, अ, डिस्कशन कर सकें, समझ सकें, एक दूसरे की सहायता कर सकें, एक दूसरे के साथ पढ़ सकें। लेकिन ज्वाइन वही करना जिसको, जिसको फ्री में Salesforce सीखना है। ये स्पैम करने के लिए या प्रमोशन के लिए, मार्केटिंग के लिए मत करना, मैं निकाल दूँगा उस ग्रुप से। मैं, मैं, मुझे, मुझे ग्रुप की कोई, मुझे इलेक्शन नहीं लड़ना कि बहुत सारे लोग चाहिए मुझे, जिनका उद्देश्य सिर्फ सीखना है वो ज्वाइन करो व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप। डिटेल आपके चैनल के अबाउट सेक्शन में है। और फिर बाद में बुरा मानते हैं लोग कि आपने निकाल दिया, इसलिए भाई क्योंकि मेरे को नहीं चाहिए वो लोग, फालतू लोग जो अपना मार्केटिंग अपना प्रमोशन कर रहे हैं कि भाई मतलब अगर आपको कोई चीज फ्री में शेयर करनी है आप करो, पर ये बिजनेस, बिजनेस वाली बात नहीं, ठीक है। मैं भी कोई चार्ज लेता आप लोगों को पढ़ाने में, है ना, ठीक है। एक चीज और, लास्ट टाइम जो है वो आपने एक एग्रीगेट फंक्शन की बात की थी, वो लेक्चर आप लोगों ने देखा नहीं देखा तो जरूर देखना। एग्रीगेट फंक्शन में मैंने बताया था आपको कि sum, max, min, average, count, count distinct. एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, इसका भी मैं यहाँ पे इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आपको समझ में आए। एक सिंपल सी क्वेरी चलाई, कितने हैं 1586। मैंने यहाँ पे काउंट चलाया, ठीक है, और LIMIT चलाया, क्या एरर आ गया? क्या एरर आया? देखो, non group query that uses overall aggregate function can not also use limit. ये लिमिटेशन है LIMIT का। इसको हम सॉल्व करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि हमारा होगा डे 1 पार्ट 6, और टॉपिक का नाम होगा ग्रुप बाय। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इन डेप्थ इसकी भी बात करेंगे। तब तक आप लोग जो हैं प्रयास करिए, सीखिए और इसी तरीके से अपना प्यार मुझ पर लौटाते रहिए। इसी के साथ अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।